हेलो एवरीवन तो आज मैं इसमें आपको बताऊँगी कि IGNOU assignment कैसा होना चाहिए। तो ये है फ्रंट पेज। तो ये मैंने एक इस तरीके का फ़ाइल ले लिया था जो आपको पाँच से छः रुपये में किसी भी स्टेशनरी शॉप में मिल जाएगा। तो इसके ऊपर ये आपको ऐसे पेस्ट करना है। ये आप किसी ए फोर शीट पे भी ये सारा जो इन्फॉर्मेशन इसमें मेंशन है वो लिख के खुद से चिपका सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि यही पेज है। मुझे ये पेज अच्छा लगा तो इसलिए मैंने डाउनलोड करके ये पेज पे अपना सारा लिख दिया है। तो इसमें enrolment number, name, phone number, program code, course code, ये सारा आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये सब कुछ लिखना ज़रूरी है। Then फिर आपको फ्रंट पेज पे लगाना है ये अपना एडमिशन स्टेटस। तो अपना आप एडमिशन स्टेटस भी इग्नू वेबसाइट पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। उसका भी मैं लिंक डाल दूँगी तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। फिर आपको अपना assignment क्वेश्चन डाउनलोड करना होगा, फिर वो आप वो भी यहाँ पे लगाना ज़रूरी है। Then आपका इस तरीके से जो भी आपने क्वेश्चन आंसर पूरे लिखे होंगे वो आपको लिख के और इस तरीके से टाई करने हैं। तो ये है इसका overview और आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं इग्नू स्टेटस डाउनलोड करने का और एडमिशन assignment कहाँ से डाउनलोड करना है, तो मैंने डाल दिया है। तो ये है एग्ज़ाम का overview. ऐसे assignment आपको सबमिट करना होगा, तभी आपको अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं। और इसको कभी भी बिल्कुल हल्के में मत लीजिए क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है थर्टी मार्क्स, क्योंकि आप इसको बार बार सबमिट नहीं कर सकते।